हालेलुया, बुले शुमसी की, मुझे गहा गया है कि हिंदी में बात करना है, आमें, तब हिंदी में बलूँगा, आमें, तब रभी किस्तूती हो, सब खुज्जे मसी की, कि यस समय के लिए परमेशवर का धन्यवाद देता हूँ, कि परमेशवर ने यस समय निउच्ट किया, और हम सभी को इसके मुझून नाम ने इकटा होने के लिए एनुगर दिया, आलेलुया, और मैं विश्वास रखता हूँ कि परमेशवर आज हमसे बात करे नेगा, कितने प्रफिष्वास रखते हैं। आमेन कोई विग्ति हमसे बात न करें आज मन में यही दूआ बेरा हूँ कि प्रभु किसी विग्ति की वानी नहीं पर तेरी स्वरगिया वानी मरी काम में आई आमेन जब परमेश्वर की वानी जब हम सुनते हैं तो परमेश्वर की वानी यहां तक नहीं रही थी, वो सीधा यहां पर असर करती है, हललुया, तो जब परमेश्वर की वानी यहां तक नहीं आती है, तो परमेश्वर की वानी यहां तक नहीं आती है, परमेश्वर की वानी सीधा यहां पर वार करती है, हललुया, और जिसका आलेलिया आलेलिया विश्वास रखेंगे कि परमेशुर आजंब से बात करें जब में बहाँ पर बेठाता जब शुरुबात में हो रहां जानी नहीं तो मुझे फ़ुछ पता नहीं था एस से बेटा था और मुझे लग रहा था ऐसे केड़े हैं वहां पर और जब पेशिरा करके बताया और दिखाया एक लिडेने मदुमक्ही आ है. क्या हे वो? मदुमक्ही. आपको बता है Math uh किया बनाती है बुलो शहर शहर मेटा है मीठा. आपको बता है पर मेशुर के वचन बचन को शहर जैसा मीठा. हलुलुय कभी भी अगर आपको शहट निकालना हो तो पझाल क Key में हाट बड़ता है और जब हम च्छत डालोगे तो मदुमक्हिया जो हे छुपने वेड़ेंगे वो क्या किरेगी? वो क्या किरेगी? बूलिए? काटेगी. बराबर ना? काटेगी. याने आपको रिस्क लेना पड़ेगा. आपको जब शहद चाहिए, तो आपको परिश्रम लेना पड़ेगा. आपको अगर शहद चाहिए, तो आपको कुछ ना कुछ सहन करना पड़ेगा. बिना सेहन किये हुए, बिना रिस्क उठाए हुए, आप शहद नहीं पा सकते, हललुया, परमेश्वर के बचन को शहद कहा गया है, पर वो शहद आपको तब मिलेगा, जब इस शहद को पाने के लिए आप कुछ ना कुछ प्रयास करेंगे, हललुया, आपको उस मदुमक्खी के चंते में हाथ डालना ही होगा, और तब जाकर उस शहद का स्वाज जो है, आप चक पाएंगे, हललुया, हम विश्वास रखेंगे कि परमेश्वर उसी शहद को आज में दे, हललुया, तो तकलिप तो होगी, क्योंकि डंग मारेगी, कौन मेने मदुमक्खी है, बुलो तो अगर डंग थोड़ा चुबे ना, तो चुबने देना, क्योंकि वो आपकी बलाई के लिए है, हललुया, उसके बाद आपको परमेश्वर शहद देने वाला है, जिसके द्वारा परमेश्वर आपको तरो ताजा कर देगा, हललुया, हललुया, विश्वास रखते हैं, परमेश्वर आज हमसे बात करेगा, आमें, आमें, ठीक, एक दुआ करेंगे, धन्यवाद परबुजी, फिर एक इस समय के लिए, यह समय जो आपने नियुक्त किया, आज फिर आप हमसे बात कीजिए, हम आपकी ओर में हरते हैं, परमेश्वर पिता, आपकी इच्छा, यहा पाई, प्रात्न, जिंदा, गुदा, प्रभी इच्छी मस्याद के पुवित्र नाम से मांगता हूँ, आमें, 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 आज जिस वचन को हम देखने वाले हैं, वही वचन, जो यहाँ पर बैनर पे लिखा है, जब मैं आज दूआ कर रहा था, यहाँ पर आने के लिए मुतिजीरा, तो मैं परमेशन से मांग रहा था कि प्रभू किस वचन से मैं बात करो, आप मुझे बताइए, तब जब मैं प्रार्तना कर रहा था, दूआ कर रहा था, तो परमेशन ने वही वचन मुझे दिखाया, जो इस बैनर पर है, पढ़ेंगे सब साथ मिलेंगे, पर जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा, तुम सामर्त पाओगे, और यरुशलेव, और यहुदिया, और सामरिया में, और पृत्वी की छोर तक मेरे गवा होगे, तो इस वचन में आज हम देखेंगे, हम पढ़ तो लेते हैं, जितना चाहिए उतना समझ तो लेते हैं, पर आपको पता है, इससे बढ़कर परमेश्वर से बात करना चाहता है, हलेलुया, परमेश्वर का वचन ये नहीं जो आप देखते हैं, परमेश्वर का वचन वो नहीं जो आप समझते हैं, परमेश्वर का वचन वो है, जो परमेश्वर कहना चाहता है, हलेलुया, जितना मु की बात कही गई है अलेलुया परमेश्वर कुछ ना कुछ आपसे बोलना चाहता है परमेश्वर कुछ ना कुछ आपसे कहना चाहता है और आज हम देखेंगे कि इस वचल में कौन सी गहरा है जो परमेश्वर आज हमसे बात करेंगे तो जो वचल हमने पढ़ा इसमें से हम ती और विएफिन आज देखंगे पहली बात परंटु जब विस देखेंगी पार परंटु जब पुट्र आत्मा तुम पर आएगा हैं पहली बात तो ये है कि बाइबात परमेशन का चैप चाहता है यह जो कि पवित्र आत्मा का हमारे जीवन में आना दूसरी बात तुम सामर्थ पाओगे दूसरी बात है जब पवित्र आत्मा हमारे जीवन में आएगा तो तुम क्या पाओगे सामर्थ दूसरी बात जो है वो सामर्थ है और तिसरी बात जो है और तुम यरुशले और यहुदिया और समर्या में और पृत्वी की छोड तक मेरे गवा होंगे हलेलुया और तिसरी बात है कि जब पवित्रा आत्मा आएगा हम सामर्थ पाएंगे तो परमेश्वर का अचन कहता है तुम मेरे गवा होंगे हालेलुया था जो पहले शिश्रुवात करेंगे तो परमेश्वर की बचन से हम देखेंगे कि परमेश्वर का उचन जो है प्रेजुटों की काम उसका पहला अध्या राट बचन जो हमने पड़ा परमेशुर काचन कहता है कि परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तो क्या आपको पता है पवित्र आत्मा कम मिलता है पवित्र आत्मा हम कैसे पा सकते हैं पवित्र आत्मा का आना क्या है क्या मुझे पवित्र आत्मा मिला है आज हम अभी भी डाउट है क्या मेरे जीवन में पवित्राहात्मा है या नहीं और आपको डाउट है आपको पता नहीं इस वजे से बहुत बार गलत शिक्षाओं के कारण हम समझ नहीं पाते कि पवित्राहात्मा मुझ में है या नहीं है पर आपको पता है हरे एक प्रश्न का उत्त परमेश्वर के वचन में दिया गया है अगर आपको कुछ भी चीज़ का अगर डाउट हो तो इधर-उधर मत देखिए किसी और को मत पुछिए किसी परमेश्वर के दास पर विश्वास मत रखिए आपको बताए एक ही हल है इस बात का कि आप परमेश्वर के वचन के ओर देखिए इस वचन में से खोजिए परमेश्वर के वचन में ये सब बाते लिखी गई है आपके जितने प्रश्वर के उत्तर है हरे एक बात परमेश्वर जो है उसका उत्तर उसके वचन के दारा देता है अलेलुया तो पहली बात हम देखेंगे कि परमेश्र का वचन केता है परन्तु जब पवित्रात्मा तुम पर आएगा तो क्या मुझ में पवित्रात्मा आया है? मैं तो बहुत साल होगे में चर्च में जा रहा हूँ, बहुत दिन होगे में चर्च में जा रहा हूँ, मेरा ब पवित्रात्मा पा लिया है आपको बताएं पवित्रात्मा कम मिलता है कुछ परमेश्वर के सेवक ऐसे सिखाते हैं कि जब आपने विश्वास रख लिया जब आपका बबतिस्वा हो गया आपको परमेश्वर के वचन में इसा कहीं नहीं लिखा परमेश्वर का वचन इस बा चुनता एक रिष्वासी हो भले आपका बब्र चुका हो पर इसका मतलब यह नहीं होता कि मुझे पवित्रात्म मिल चुका है क्योंकि परमेश्वर के बचन में एक जगप्राइसा लिका है लिए त्वार पर खड़ा हो और खड़ाता हूँ क्योंकि जो कोई मेरे शब्द सुनकर द्वार खोलेगा तो मैं उसके पास भीतर आकर उसके साथ भोजन करूँगा और वो हमेरे साथ भोजन करेगा एक बात सुनिए परमेश्वर का वचन कहता है देखो मैं खटखटा रहा हूँ अगर आपने प्रवेश्व मसी पर विश्वास किया है अगर आप जानते हैं कि प्रवेश्व मसी मेरा हुदार करता है तो मुझे बताएं फिर खटखटाने वाला कोन है जो बाहर खड़ा है भी पर अगर मैंने विश्वास रखा तो एश्व मसी मेरे जीवन में आ गया क्यूंकि परमेश्वर का अचन कहता है तुम्हारा श्रील परमेश्वर का मंदिर है पर एक बात सुनिए फिर भी प्रवु कहता है मैं अभी भी बाहर ही खड़ा हूँ एक बात सुनिए जब तक पवित्र आत्म जो है न वो बाहर रहे के क्षमाता है। Altभ तक अंदर नहीं आएगा जब तक आप दर्माजा लग़ेैं। यह वच्ट सारी विश्वासियों के बाहर पवित्र आत्मा खट रहा है। ने अभी भी पवित्र आत्मा को प्राप्थट नहीं किया। इसलिए वो बाहर खटखटा रहा है क्योंकि परमेश्वर के वचन में ये सारी बाते लिखी हुई है मैं आपको पहले भाग में लेकर जा रहा हो कि पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा हर एक व्क्ति पर नहीं ही आएगा तो किस व्क्ति पर आएगा एक वचन को हम पढ़ें देखो अगर हिंदी में हो बाइबल और माई के आपकी पास तो फ्रीज मुझे थोड़ा मदद करना था प्रेटो की काम उसका पहला धैरों तीन से पाच हो चाए उसने दुख उठाने के बाद बहुत से प्रभी एश्यु मस्य ने दुख उठाने के बाद बहुत से प्रमानो से अपने आप को उन्हें जीवित दिखाया प्रभी एश्यु मस्य ने बहुत सारे प्रमानों से दिखा दिया कि मैं जिन्दा हूं और परमेश्वर के राज्य की बाते करता रहा और उनसे मिलकर उन्हें आज्या दी यरुशलेम को नो छोड़ो जो प्रभी एश्यु मसी के चेले थे उन जेलों को प्रभी एश्यु मसी ने कहा कि भले आपने विश्यु लग लिया आपको पताए उन सभी चेलों का बबतिस्वा हुआ था जब ओधिस्वा कीया था उन्हें वचन सुना था उनके द्वारा चमतकार भी हुए थे पर आपको पताए फिर भी प्रभी मसी जब उठाने वाला था तब प्रभेश्य मसी उनसे कहता है कि यरुशले से बाहर मत जाना तुम यरुशले में ही रहे ना क्यों आगे पढ़िए परंतु पिता की उस प्रतिग्या के पूरे होने की बाट जोते रहो पिता की प्रतिग्या की बाट जोते रहो उस प्रतिग् तुम मुझसे सुन चुके हो तुम्हारा जो बबतिस्मा है वो यहुनना ने किस से दिया पानी से दिया यहुनना ने तो तुम्हें फोड़े दिनों के बाद बतिस्मा के तुरण बाद नहीं बबतिस्मा होने के बाद नहीं केवल जैसे हिव sow crush निकला पुअभी ट्रात्मा उस पर उतर गया अलेलुया क्यूं आपको बता हैं क्यूंकि प्रबेश्य मसी जो था, वो अंदर से पूरी रिती से तयार था, हाललुया, उसके जीवन में कोही दुशिता नहीं थी, उसके जीवन में कोही पाप नहीं था, उसके जीवन में कोही कलंग नहीं था, एशु मसी जो था, वो अल्रेडी पिता का फुत्र था और पवित्रा आत्मा से भरा तुम्हारा बप्तिस्मा युहना ने कैसे किया पानी का बप्तिस्मा होने के बाद प्रमेशु उसे कह रहा है जब एशुमसी उठा लिया गया फिर भी एशुमसी कहता है कि अभी नहीं मिलेगा थोड़े दिनों में तुम पवित्रा आत्मा से बप्तिस्मा पाओगे तुम पवित्रा आत्मा से बप्तिस्मा पाओगे hallelujah थे अ साथे तीन साल हो गएते इन चेलों को एशवँ मसी के साथ रहते तक एशवँ मसीसे उन्होंने लिए बाइबल ठ्रेशन किय है था ज़रूर नही है कि मेरा Bible Training हो गया इसलिए मैंने पवित्रा आत्मा फाल लिया आपको पता है जगत में सबसे बड़िया Bible Training कहा पर है इस सारे जगत में सबसे बड़िया Bible Training कौन सा था नहीं पता है यह जो साठी तीन साल का Bible Training है न जो चेलो ने किया एशुमसी के साथ कितने साल तक थे वो एशुमसी के साथ बोलो साड़े तीन साल साड़े तीन साल आपको बताए खुदा का बेटा उनको सिखा रहा है इससे बड़िया बाइबल ट्रेनिंग और कुन सा हो सकता है परमेश्वर का एक लोता पुत्र जो है वो खुद उन्हें सिखा रहा है इससे बड़िया बाइबल ट्रेनिंग कॉलेज कोई हो सकता है नहीं फिर भी एशुमसी कहता है बाइबल ट्रेनिंग तो हो गया फिर भी यरुशलेन से बाहर मत जाना हम तो कही पर भी जाकर बाइबल ट्रेनिंग लेकर आते हैं और सेवा के निये रिकल जाते हैं इदर जाओंगा उदर जाओंगा ये सेवा करूंगा वो सेवा करूंगा नए बाइबल ट्रेनिंग के द्वारा आप सेवा नहीं कर सकते आपने कितनी शिक्ष्या ले उसके आधार पर आप सेवा नहीं क जाए क्योंकि आपको पत्रस शॉझा नहीं मte चाला, क्या बोला पत्रस ने – मैं इसे नहीं पहुच है जो Еशुक के साथ, तो Metro पानी पर चला था ना म तुमें भी तो जबतकार देखे थे, तू तो येशु मसी के साथ खाता था, येशु मसी के साथ फिरता था, बहुत सारे चिन जबतकार तुने येशु मसी के द्वारा देखे, फिर क्यों तीन बार प्रवेशु मसी को तुने कहा, मैं इसे नहीं पहचानता, मैं इसे नहीं प अब पवित्रा आत्मा पत्रस के जीवन में नहीं था पवित्रा आत्मा से पत्रस भरा हुआ नहीं था इसलिए आखिर में इस प्रिटों की काम में हम पढ़ते हैं कि प्रवेश्यू मस्यनिस जाते वक्त उनको कहा तुम्हारा बाइबल डर्रनिंग तो हो गया साड़े दीन सा का पर चुपचाब बेटो कहा फड़र यरुशलें ने बाहर बिल्कुल मत निकलना क्योंकि जब तक कि लप प्रभीत्रान का प्थ मात टुम्हारे जीवन में लुग verf वर्ष अपप पास रखने से आपको पवित्रात्मा नहीं मिलता, फिर पानी का बबतिस्मा आपको पवित्रात्मा नहीं दे सकता, तो उसके लिए परमेश्वर की योज्णा हमारे जीवन में पूरी होनी चाहिए, हमें रहा देखनी होगी, हमें बाट जो होनी होगी, हमें उसके और निहार उसकी और देखना होगा एक तरस के साथ एक प्यास के साथ एक भूक के साथ परमेश्वर को आपको मांगना होगा तब चाकर परमेश्वर उसकी आत्मा को आपकी जीवन में देगा आपको खुद को खोलना होगा इसरे दप को अवो सबर दस्ता तरल नेट हैं मैंनद कियो उसकी खुद की रिस्पेक्ट हे उसका कुद का अदर है उसकी जाएगा दर बिलकुल नहीं जाएगा आपको पताएं मेरा फिक चर्च का सवासत हूँ एक सदस्य हूँ जब मैं बढ़ रहा था मुझे पवितरात्मा पर विश्वास नहीं था मैं कभी मेरा हाथ मैंने कभी खड़ा नहीं किया कभी मैं हालेलुया नहीं बोला क्यों? क्योंकि मैं विश्वास नहीं रखता था पवित्रात्मा बस मेरा विश्वास था मेरे जीवन में मैंने कभी पवित्रात्मा का तब उस समय अधर नहीं किया कभी पवित्रात्मा को मैंने नहीं बुलाया कभी पवित्रात्मा का सुईकार मैंने नहीं किया आपको पत्चीस साल गुजर गए, मेरे जीवन में पवीतरा आत्मा नहीं आया, क्योंकि वो जबरदस्ती कभी नहीं गुज़ेगा, कभी नहीं आएगा, क्योंकि उसका खुद का रिस्पेक्ट है, एक खुद का आगर है उसका, आलेलुया, आपको पता है, जिस दिन मुझे चला, मुझे जरूरत प्रभी शिवसी तुम्हारी, जब में दारू पीता था, में सिगरेट पीता था, में तमाहू खाता था, ये सारी गलत बाते जब मेरे जीवन में थी, और फिर भी में चर्च में जाता था, फिर भी में दूआ करता था, फिर भी में बढ़ता था, वो मंदिर में रहने वाला है, उसे मंदिर में रहने की यादत है, वो कच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् उनको उसकी बाट जोनी पड़ी, हालेलुया, वो रहा देख रहे थे, वो दुआ कर रहे थे, वो घुटने टेक रहे थे, वो माग रहे थे, पुकार रहे थे, प्रभुजी, जो प्रतिग्या तुमने मुझे दी है, आपने हमें दी है, उस प्रतिग्या को हमारे जीवन में आ लिए उस प्रतिग्या को पूरी होने के लिए जो चेले धिना आये हम पड़े प्रेटों की काम उसका पहला ज्याए और बारा से लेकर चोदा तब वे जेतों नामक पहार से जो यरुशलम की निकट टेकर स्तत्य के दीश की जिस समय येश्यु मसी को उठा लिया गया येश्य मसी स्वर्ग में निकल गया उसके बाद तुरंत जाकर इन लोगों ने क्या किया फिर एक पार पढ़ेंगे ब्रदन तब वे जैतुन नामक पहाड से यरुशलम की निकट यरुशलम की निकट एक सबात की दीन की दूरी पर यरुशलम को लोटे यरुशलम में लोटे जब वहां पहुँचे तो उस अटार अटारी पर अगये जहां पत्रस और यहुना और याकुब और अंध्रियास फिलिपुस और थोमा और बर्तुलमे और मती और हलपाई का पुत्र याकुब और शमॉन जारे चेले उस वहां पर रहते थे आपको पताए उस जगह पर वोगे जहां पर सारे चेले रहते थे यह सब कई स्रीयों और येश्व की माता मरियम और उसके भाय के साथ एक चित होकर प्रार्थना में लगे रहे हैं क्या करते थे वो प्रार्थना में लगे रहे हैं आलेलुया वो तब तब प्रार्थना कर रहे थे जब तब उनको क्या नहीं मिला पवित्रात्मा बोली क्या नहीं मिला हमें तो बिना प्रार्थना की प्रुत्रात्मा चाहिए हम सिर्फ प्रार्थना कप करते हैं जब हमारे सा प्रभू इसको आशिशित करना प्रभू इसको शुद्ध करना शुद्ध करना याने क्या है उसमें खाना ही न तेरे सामने तो क्यों शुद्ध करने को बोल रहा है तो नहीं मुझे डाउट है किसमें कुछ कर दिया हो तो कोई कुछ खिला देगा तो प्रभेश्य मसी इसे शुद्ध करना खाना तो है तुझे पर शुद्ध चाहिए एक ही बार दुआ करते हैं जब हम खाने को बेटते हैं और रात को सोने के समय प्रभू रात बर संबाला मरने मत देना मत Barn script ett обяз विर मुझे मेरा एक विम चाहिए नया दिन चाहिए मुझे क्यू । मेरे काम करने मुझे पैसा कमाना है मुझे इदर उधर जाना थे लुजे प्रुभू कहता है बैठा एक भी काम मेरा नहीं करता तु तो खुदके ही काम करा है क्यू संभालने तुझे मेरि रोटेक्शन तुझे आपको बता है इस दुनिया मेरा प्रोटेक्शन किसको मिलती है, बॉडी गार्ड किसके होते हैं, अगर में गया पुलिस टेशन में और उनको कहा, मुझे बॉडी गार्ड चाहिए, तो उनके पास एक होता है, एक बद है, उनको बॉडी गार्ड मांगने नहीं पड़ते हैं, उनको मिल जाते हैं, आपको पताएं, आत्मिक जीवन में परमेश्वर उनी को सुरक्षा देता है, जिनका कुछ ना कुछ एक पद और और होदा है, परमेश्वर की नज़र में, हम करते तो कुछ नहीं, और प्रभू से किते हैं, प्रभू, तेरे दूद्धों को भेज, प्रभू कहता है, रहे वो दूद्ध क्यों आएंगे तेरी पीछे, तू तो दारु पिता है, तेरे पीछ आठड़े में आएंगे, टपड़ी पर आएंगे, दूद्ध भेजू क् उदर जाकर, कि दूसरों को गालिया देगा, अपनी पत्नी को पीटेगा, गलत बाते करेगा, गलत चीजे देखेगा, मोबाइल में गंदी-गंदी बाते देखेगा, और तुझे कौन चाहिए, दूद्ध, क्यों, प्रोटेक्शन के लिए, हां मुझे संभालने के लिए, अरे भूल जाओ, परमेश्वर तुमे संभालेगा, कब भी नहीं, गलत बाते करने वालों, परमेश्वर कभी गलत बातों को नहीं संभालता, उसे बढ़ावा कभी नहीं देता, परमेश्वर तो उसके दासों के साथ रहता है, हाललुया, जो परमेश्वर के इच्छा के अ आलेलुया इसके चारों और जो दूद है न वो दूद खड़े रहे तलवार लेकर मांगना नहीं पड़ता परमेश्वर देंदेता है ये कमाना पड़ता है आलेलुया आलेलुया समझ में आरे है मेरी बात जब उनको पवित्र आत्मा चाहिए था तो वो परमेश्वर काउच दॉद समय नहीं परमेश्वर का उचाली चाहिए बहुत अपाली है येस्वर की दास्य जा थी मदुमक्या जब तक पता नहीं था ना बहुत अच्छा लग रहा था पता चल गया ना तो मुझे समझ में आ गया थोड़ी भी गलती हुई तो यह क्या करेगी क्या करेगी आपको बताएं परमेश्वर के दासों जितने लोग यहां पर बैठते हो ना बस यही हमारी स् ना तो सुनाओ आप शेहत के छटे में बेठे हो और शेहत का छटा जो है ना मुदुमक्य से भरा है परमेश्वर उसी दास को सुनक्षित रखेगा जो शेहत को अच्छी रिती से और पूरे परमेश्वर के वचन के अनुसार बाहर निकालेगा हालेलुया वरना आप आपका अंत जो है ना इस मुदुमक्यों के साथ होगा समझ समझ लेना मेरी बात तो परमेश्वर के वचन को जितना समझ पाए उतना ही सिखाना जितना परमेश्वर से आए उतना ही बोलना वरना चुप रहना बिल्कुल मत बोलना आपको बताए जो परमेश्वर के दास बोलते हैं, पवित्रा आत्मा मिल चुका है, पालिया है तुमने, अरे भी कहा है, मेरे जीवन में, क्योंकि परमेश्वर का उचन कहता है, जब पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा, तुम सामर्थ पाओगे, तो कहा है सामर्थ हमारे जीवन में, अगर प लोगों को दिखाई दे रही हैं चल आप पाई है कुछ beliefs की काम मुसकर धूसरा नहीं उसका सब मांगना पड़ेगा जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा, तुम क्या पाओगे? पहली बात हमने सिखी, पवित्र आत्मा हरे विक्ति पर नहीं आता, आपको मांगना पड़ेगा, आपको प्रार्थ ना करनी पड़ेगी, आपको तयार रहना पड़ेगा, आपको खुदा की भात जोहनी पड़ कि जब परमेश्र बात करता है ना वो बिलकुल डाउट नहीं रहने देता अलेलुया जब परमेश्र में सिखाता है ना तो हमारे जीवन में संदेह के लिए जगा नहीं रहती तो मैं विश्वास रखता हूँ परमेश्र आपके जीवन में से हर एक संदेह को आज निकाल अगर तो कैसे और नहीं तो कैसे तो परमेश्वर के वचन में कहता है परमेश्वर का अचन जब पवित्रा आप्मा तुम सामर्थ पाहोगे चलो वचन को पढ़ेंगे प्रेजितों की काम उसका दूसरा दैग और एक से लेकर छे तक जब पंतिकुस्त का दिन आया जब पंति प्रातना उनको बिल्कुल पता नहीं था कि आज पवित्रात्मा मिलेगा उनको बिल्कुल पता नहीं था कि पवित्रात्मा हम पर आएगा बस वो एक मन से प्रातना कर रहे थे हलेलुया उस समय के बारे में तुम नहीं जाल सकते जो समय परमेश्वर ने तुमारे लिए नि बनुश्य पकड़ने बाला बनाऊगा अलेलुया बस ओधा बदल गया सेवा बदल गया खाम बदल गया आपको बताए उसका जीवन वहाँ से बदल गया वो जो क्षण है ना वो परमेशोर की ओर से आता है आमेन आप अगर कहोगे ना परमेशोर आज ही चाहिए आज ही चाहिए नहीं परमेशोर नहीं देगा आपको बाट जोनी बड़ेगी आलेलुया आपका काम एक ही है बस रातन में लगे रहेना आलेलुया बस परमेशोर से मबांगते रहेना बस उसकी बाट जोटी रहना बस परमेश्वर की ओर देखना खुद को तयार करना खुद को पवित्र करना खुद को शुद्ध करना और परमेश्वर को कहना पवित्रात्मा भेच प्रभू पवित्रात्मा मेरे जीवन में आने दे पवित्रात्मा मेरे जीवन में रहने पाए उतरने पाए बस इसलिए खुद को तयार करो जब तक तुम खुद को तयार ना करोगे पवित्रात्मा नहीं आएगा क्योंकि वो मंदिर में आता है आपको पहले मंदिर बनाना पड़ी गा हालेलुया समझ में आरे मेरी बात यहाँ पर मंदिरी बना नहीं अपतर तो पवित्रात्मा कैसे आएगा जब तक मैं तमाखु खाता था यह तो टपरी थी हर तरह की तमाखु मिलती थी यहाँ पर आपको विमल भी मिलेगी गायचाप भी मिलेगी आपको सिगरिड भी मिलेगी सब चीजे मिलती थी तो आएगा पवित्रात्मा मेरे जीवन जब मैं दारू पिता था तो सब मिलती थी आप और इंग्लिज भी मिलती थी देशी भी मिलती थी और जो है ना विदेशी सब मिलती थी आप तो ये बियरबार था, क्या पवित्र आत्मा आएगा बियरबार में, नहीं, जब गलत बाते में देखता हूँ, तो आपको लगता है पवित्र आत्मा मेरे जीवन में आएगा, बिल्कुल नहीं, क्योंकि वो मंदिर में रहने का आदी है, हलल्लिया, उसको पवित्र चीज चा वो अभी भी खटखटा रहा है अलेलुया पर में शुरकाउचन केता है पंतिकुस के दिन वो सारे लोग एक्चित होकर प्रास्मा कर रहे हैं अलेलुया अप्तिस्मा लेने के बाद इदर उदर की बाते करना छोड़ दो गलत संगती में रहना छोड़ दो अपने पुराने द संगती तो नहीं चुटी हमारे दोस्तों नहीं चुटे अभी वही दोस्ते जो गाली देते हैं अभी वही दोस्ते जो दारू पीते हैं अभी वही दोस्ते जो गलत बाते करते हैं अभी वही संगती में जुड़ा हुआ हूं में तो क्या पवित्रा आत्मा पाने के लिए सा दूआ में रहते हैं na आप खुद को पवित्र और पवित्र करते जाते हैं। आलल्या? अलल्या PUMA करने वाला निखती, वह लू न वह परवेशर शीव जुल जाता है। प्रवेशर उसव त्यार करने लगता है। फुरुवेशर उस शुत्र करने लगता है। आपको बदाएं पंटिकुस के दिन, फि辉न को सारे जो शिश थे, वो सब दुगा में लगे थे. रलेलुजू हुए उनको नहीं पता था, कि आज क्या होगा, उनको नहीं पता था, मभीत्रा आत्मा कब मिले गा, उनको नहीं पता था कब परमेश्र अमारी प्रात ना सुनेगा, वो दिन कुन सा है, वो समय कुन सा है, उनको कुछ नहीं पता था, फिर भी एक मन और एक चिट से परमेश्र की और भी हार रहे हैं, आलेलुया, आलेलुया, और आगे पुरिए, एकाएक आकाश्य बढ़ी संसनाहट का शब्द हुआ, और उसने सारा गर जहां वे बेठे थे, उस घर को, गूझ गया, और उन्हें आग सी जिबे पड़ती हुई दिखाई गई, और उनमें से हर एक का पर आठ हरी, आगे, वे सब पवित्रा आत्मा से भर गए, अब जो है, वो सब किस से भर गए, बोले पवित्रा आत्मा से, तो आपको पता है, जब वो लोग पवित्रा आत्मा से भर गए ना, तो दूसरा वचन पूरा होता है, सामर्थ पाओगे, अलेलुया, तो क्या सामर्थ है उनके जीवन म पढ़ी आगे और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ दी जिस प्रकार आत्मा ने अब तक वो बोल रहे थे उनकी भाशा अब तक उनको उनकी भाशा आ रही थी अब तक वो साधारन व्यक्ति थे अब तक वही बाते वो बोलते थे जित्मा वो जाते थे अब जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ दी, अब उनकी सामर्थ बंद हो गई, जो उनका ग्याड था, वो ठम गया, और पवित्रा आत्मा ने उनको भाषा बोलने की सामर्थ दी, आगे, अन्य भाषा की विशे में बहुत लोग अभी भी जो है ना, वो कन्फ्यूस है, कि अन्य भाषा क्या है, आपको पता दो, बाइबल के वचन में, परमेश्वर के वचन में, अन्य भाषा जो है, वो दो प्रकार की दी गई थे, ये जो अन्य भाषा उन चेलों ने बोली थी, ये अन्य भाषा, आत्मा का दान नहीं है, वो आत्मा की सामर्त है, हलेल्या, सुना मेरी बाषा, जब हम अन्य भाषा बोलते हैं, स्टेज पर घड़ा रहें के, वो एक आत्मा का वर्दान है, सुन रहे है मेरी बाषा, वो एक आत्मा का वर्दान है, पर जो अन्य भाषा, इन चेलों ने बोली थी, उस अन्य भाशा को सारे लोग समझ पा रहे थे। वो जो अलग-अलग जाती से आए हुए लोग थे, अलग-अलग देश से आए हुए लोग थे, अलग-अलग प्रांग से आए हुए लोग थे, उनको उनकी भाशा समझ में आ रही थी, कि मैं मराथी बोलने वाला वेक्टी में अंग्रेजी में बोलने लग गया मैं मराथी बोलने वाला वेक्टी में घुजराथी में बोलने लग गया मैं मराथी बोलने वाला वेक्टी में तमिल में बोलने लग गया इससे ये भाषा ये सामर्थी वहाँ पर आई सामर्थ क्या है पता है आपको जब परमेशुर की सामर्था आप पाओगे आप वो चीज़े करोगे जो आपने अब तक नहीं कि हालेलूइया परमेशुर का उचन गेता है जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तुम क्या पाओगे तो जो चीज़े आप करते आ रहे हो वो नहीं परमेशुर आपके द्वारा वो चीज़े करना शुरू कर देगा जो आज तक आपने कभी नहीं कि हालेलूइया आपको बताएं मैं कभी बोल नहीं सकता था पाच मिनिट से ज्यादा मैं बोल नहीं सकता था मुझे पानी लगता था अगर दो मिनिटी बोल लिया था कुछ नहीं बोल पाता था ऐसे हाथ पर मैंने थर थर कापते थे अईसा वित्ति था मैं और आपको बताए जो मैं नहीं करता था वही पवित्राग्मा की सामर्थ मुझे करने को बहरे है अलेलुया जब पवित्राग्मा मैंने पा लिया मैं वो बात करने लग गया जो आज तक मैंने कभी देखी अलेलुया जो करने की सामर्थ मुझे में नही जो करने की योग किता मुझ में नहीं थी, जो मैं नहीं कर सकता था, वही पवित्रा आत्मा आपके द्वारा करेगा, आपको पताए, ये जो सारे चेले थे, वो कुछ पढ़े लिखें नहीं थे, फिर भी उन भाशावों में वो बोलने लग गए, जो भाशा अन्य देशों की थी, आलेलुया, पड़ो, आगे पड़ो, आकाश के नीचे की हर एक जाती में से, आकाश के नीचे से हर एक में जाती में से, वक्त यहूदी यरुशलम में रह रहे थे, देखो, परमेश्वर के उच्छा में कितना स्पष्टरिती से लिखा है, कि जब इनको पवित्रा आत थी, उनको अर्बी पता थी, उनको अलग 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 देशों की भाषा पता थी, क्योंकि वो अलग अलग प्रांच से वहाँ पर आये थी, परमेश्वर का उच्छिंवर आगे पढ़िए, जब यहाँ शब्द हुआ तो भीड लग गई, और लोग घबरा गए, क्योंकि हर यही सुनाई देता था कि, मेरी ही भाषा में बोल रहे हैं, क्योंकि में मन की बात नहीं बोलना चाहता है, हम वचन की ओर देखेंगे, हम करिंतियों की पहली पत्री निकालेंगे, करिंतियों की पहली पत्री और उसका चोदवाद्याए 14 पहले वचन से आगे पड़ेंगे तो आज मैं आपको बताना चाहता हूं अन्य भाषा क्या है और परमेश्व की सामर्द क्या है जो पुवित्रा हत्मा के द्वारा उन प्रेरितों को मिली थी वो अन्य भाषादान नहीं था वो था परमेश्व क सामर्द क्योंकि वो अलग अलग भाषाओं में बोल रहे थे और उनको उनकी बोलने वारी जो भाषाए हैं वो लोग समझ रहे थे पहली बाद ये सामर्द है वो उसी सामर्द जो आज तक आपने नहीं किया वो परमेश्व की सामर्द आपके द्वारा पर अलेलुया अब दान के बारे में यहां पर पॉलुस लिपता है कुरंथियों में चाओधावाद द्वाध और उसका पहला वचन से आगे पड़ेगे रेम का अनो करण करो और आत्मिक वर्दानों को भी दून में रहो अलेलुया अब यहां पर पॉलूस जो है वो कुरंथियों को आत्मिक वर्दानों के बारे में बता रहा है आगे पड़ी विशेश करके यहां कि भविश्य वानि करो विशेश करके भविश्य करो क्यूंकि जो अन्य भाशा में बात करता है वो मनुश्य से नहीं मनुश्य से नहीं परमेश्वर का होचन अन्य भाषा का वर्दान मनुश्य नहीं समझ सकता जब आप पुवित्रात्मा का वर्दान प्राप्ते करेंगे अन्य भाषा का वो मनुश्य के लिए नहीं है पर जब उनको पुवित्रात्मा मिला वो जिल भाषाओं में बोल रहे थ वो सारी भाशाम को समझ में आ रही थी जिस दिन अन्य भाषा का दान नहीं था वर्दान नहीं ता मुध व सामर्थ ती कि प्रभु दिका रहा था ये लोग वो बाते करने लग गे जो आज तब उन्होंने नहीं की अलेलुया और वर्दान यहाँ पर दिया है कुरंधियों में कि वर्दान के बारे में ऐसा लिखा है कि अन्य भाशा मनुश्यों के लिए नहीं आगे क्योंकि जो अन्य भाशा में बाते करते हैं वो मनुश्यों से नहीं फिर एक बार परमेश्वर का उचन केता है मनुष्य से नहीं परंतु परमेश्वर से बात करता है इससे बात करता है बोलो परमेश्वर से अन्य भाषा सिर्फ परमेश्वर समझता है मनुष्य नहीं समझता हलेलुया पर जो भाषा प्रीरतों के काम उसके पहले अध्याय में दिया दूसरे अध्याय में दी गई है उस आप मुझे पहिचानते हैं कि मेरी भाषा मराठी है, मैं हिंदी में बात कर सकता हूँ, पर अगर मैं माउची में बात करने लग गया, तो आपको क्या लग गया? अरे, इसको कैसे आई? बरभर एक निए? तब आप जानोगे कि ये सामर्थ है, अगर समझे में गुझराथी में बात करने लग गया, तो आपको पता चलेगा, ये विक्ति मराठी होकर कोसी भाषा में बात कर रहा है? गुझराथी. तो ये क्या है? ये परमेश्वर की सामर्थ है. ये अलग अन्य भाषा है, जिसे प्रिटों की काम दूसरे अध्याय में दिया गया है. और अन्य भाषा का वर्दान ये है, जो कुरंथियों में पॉलूस जो है कहता है, कि अन्य भाषा मनुष्यों के लिए नहीं, वो परमेश्वर से बात करने के लिए है. हाललेलुया. हाललेलुया. अन्य भाषा लोगों को मत बताओ, लोगों के सामने मत बोलो, क्यों? क्योंकि वो नहीं समझ पाते तुम क्या बोले, तो उसके द्वारा, उसके अलावा क्या करो? संदेश्वर, परमेश्वर के बचन का प्रचार करो, क्यूंकि उसके द्वारा कलीसिया जो है उसकी उन्नती होगी, उसकी बडोतरी होगी, वो बोलता है अन्य भाशाओं में दस हजार शब्द बोलने के अलावा, आप अगर समझते हुए, दस शब्द अगर अच्छे बोले, तो उससे कलीसिया जो है, वो बडोतरी पाएगी, हलल हललुया, आपको पता है, आज कलीसिया में ये सब बाते क्यों हो रहे है, क्योंकि हमें वचन ने पता, अन्य भाशा क्या है, दान वरदान क्या है, और सामर्थ क्या है, सामर्थ वो है, जब आप सामर्थ पाओगे, आप वो चीज़े करने लग जाओगे, जो आज तक नहीं कि इसलिए मैं मराथी बोलने वाला अंग्रेजी में बोलेगा अंग्रेजी बोलने वाला गुजराथी में बोलेगा गुजराथी बोलने वाला तमील में बोलेगा और तमील बोलने वाला मराथी में बोलेगा यह है सामत Alleluia ये है सामत मैं कुटका नहीं बोलत मैं परमेश्वर की वचन से बोलना ह। और मुझे विश्वास है कि मेरी वाईबू और आपकी वाईबू एक जी अम आपको खुछ करने के लिए नहीं कि यहाँ पर से कुछ कमाने के लिए आप मैं यहां पर उस्ग को प्रगट करने के लिए आया हूं हालेलुया। जिस काम के लिए परभु ने मुझे खढा किया है। अगर मुझे नई समझता तो उंधेधी नहीं बोलता हूं। जो चीज मुझे नहीं समझते हूं, मैं उसे यए चोड़ देता हूं। प्रभु को मांगतो, प्रभु तू सिखा, तू सिखा, मुझे ने समझ में आरी यह बाद, ये बचन मुझे ने समझ में आरा, जितना समझे उतना ही बोलो, और ने समझता हो तो चुप बे, क्यों? क्योंकि जब न समझते हुए आप बोलते हो न, तो परमेश्र की और से आया ये भर्माने वाली आत्मा इन दिनों में काम कर रही है तो इसलिए सावधान हो जाओ कलीजिया सावधान हो जाओ मेरी लड़ाई किसी व्यक्ति से नहीं मेरी लड़ाई अंधकार की शक्ति से हैं कोई व्यक्धी से नहीं, आपको पता है किसी व्यक्धी का मैं दुश्मन नहीं, फर हाँ, मैं शेयतान का दुशुमन हूँ, क्यूंकि वो परमाने वाले आत्मा है, आपको समझ में आ रहे हैं मेरी बात? और शेतान को काम करने के लिए व्यक्ति की जरूरत होती है वो खुद काम नहीं कर सकता वो खुद काम नहीं जैसे परमेश्वर को व्यक्ति की जरूरत है उसकी काम को करने के लिए वैसे ही शेतान को भी जरूरत है उसके काम को करने के लिए पर ये हमें समझना पड़ेगा कौन परमेश्वर की ओर से है और कौन शेतान की ओर से है और ये तब आपको समझ में आएगा जब परमेश्वर के वचन के द्वारा हम सिखेंगे हालेलुया जब परमेश्वर के वचन के द्वारा हम से बात करेगा तब ये भर्माने वाली आत्मा हमारे जीवनों में, हमारे कलिस्याओं में काम नहीं करेगे। तो भूल जाएए कि मैंने विश्वास रखा इसलिए पवित्रा आत्मा पा लिया बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर आपने पवित्रा आत्मा पाया होता तो सामर्थ दिखनी चाहिए, हमारे जीवन में सामर्थ दिखनी चाहिए, अन्य भाषा जो हम बोलते है वो वर्दान है, वो सामर्थ नहीं है परमेश्व की, सामर्थ क्या है हम देखेंगे, चलो, सामर्थ क्या है हम देखेंगे, प्रेटों के काव, उसका तीसरा आत्मा और पहले बचन से आगे पुड़ेंगे, पत्रस और यहोणना तीसरे प्रहर प्रारतना के समय मंदिर में जा रहे थे, और लोग एक जन्मक लंगडे को ला रहे थे पत्रस और यहना पहली बार मंदिर में नहीं जा रहे वो हर रोज जाते थे पर आज अलग बात यह हूगई कि वो पवित्रास्वा से पढ़ गए तालेलिया यह मंदिर का रास्ता तो रोज है यह तो रोज उनको जाना था हर रोज व हिंद्रे प्रार्त्रा के सब्खे वह उनका प्रार्त्रा का समय था नित्य अब एक बात यहां पर को लोग लेकर आ रहे थे जिसको वे प्रतिदीन मंदिर के उस द्वार पर जो सुन्दर घलाता है अब ये लंगड़ा विक्ती भिकारी जो है ना ये भी आज नहीं आया ये प्रतिदीन आता था सबज में हारे मेरी वाद पत्रस और यहुना रोज जाते थे उस मंदिर में और ये लंगड़ा भिकारी जो था भीक मांगने के लिए भी रोज उसके लोग लेकर वहाँ पर रखते थे उसे अलेलुए ये तो रोज की बात थी आगे पड़िए बेठा देते थे कि वह मंदिर म पहली बार मंदिर नहीं जा रहे थे, पहली बार उसे देख नहीं रहे थे, पहली बार यह भीक नहीं मांग रहा था, इसका काम था रोज भीक मांगना और पत्रस यहना ने उसे देखा था, बहुत बार यह भीक मांगता है या पर भीकारी, और आज कुछ अलग हुआ, क्यों? आज पत्रस और यहोना एक साधरन विक्ति नहीं रहे आपको बताएं पत्रस और यहोना पर पोवित्रा आत्मा आ चुका था अलेलुया वो पोवित्रा आत्मा से भर चुके थे आज वो सामर्थ पा चुके थे और अब जो उनका देखना था वो बदल गया उनका सोचना था वो बदल गया उनका विवहार बदल गया अब वो बाते करने लग गए जो आज तब उनुने लेखी तो जब उसी रस्ते पर पतरस और यहना आ रहे हैं उसी भिकारी को उनुने देखा आगे पढ़िए पत्रस ने यहुना के साथ उसके और ध्यान से देखकर कहा हमारी और देख अंतर वह उनसे पाने की आशा रखते हुए उनकी और ताक में लगा भिकारी अभी भिकारी है क्यों? क्योंकि वो नहीं बदला उसका वही वहारी जो वो रोज करता है वो वही भी मांग रहा है क्यों? क्योंकि उसके जिवन में कोई बदलाहट नहीं है पर आपको बताए भिकारी उनको उसी तरह देख रहा है पर अब पत्रस और यहुना उसे भिकारी करके नहीं देख रहे हैं हाललेलुया हिकारी का देखना ए मुझे कुछ मिलेगा और पंत्रस और यहांना देख रहे हैं आज इसका कुछ होगा आलेलुया समझ में आ रही है कि सोने रहे न अरे पवित्रा आत्मा से भरना यह जागने का समय परमेश्वर का उचन के देखो यहां पर क्या लिखा है आत्मिक जागरूती मैं सुलाने के लिए नहीं मैं जगाने के लिए आया हूँ हालेलुइया सोने वाले अगर यहां बर आप सोते होंगे न तो समझ जाना बहुत बहुत टेंशन वाली बात है क्योंकि शैतान अगर आपको वचन के दौरा सुलाता है तो आप कभी जग नहीं पायेंगे बचन सुलाने के लिए नहीं, बचन जगाने के लिए, हालिलुया, अभी क्या बड़ा हमने, पत्रस और यहनना से उस पिकारी ने भीक मांगी, अभी भी वो पिकारी उसी तरह से मांग रहा है, आगे पढ़िए, तब पत्रस ने कहा, चांदी और सोना तो मेरे पास है नहीं, पत्रस क्या है तेरे पास, जो तु देने वाला है, आज तक तो नहीं था, रोज तो तु आता है इस चर्च में, रोज तो आता है इस मंदिर में, और कभी तुने ये बात नहीं की, कभी तुने ये जिक्र नहीं किया, कभी तुने ऐसे नहीं सोचा, कि मेरे पास जो है, क्या पत्रस को पता था इसमें पत्रस उसे कहता है मेरे पास सुझे देने के लिए सोना चांदी पैसे कुछ नहीं पर जो कुछ मेरे पास है येशु मसीन आसरी के नाम से चल उठर खड़ा हो और उसने उनका दहिना हाथ पकड़कर उसे उठाया उसका दहिना हाथ पकड़कर उसे उठाया और तुरुट उसके पावा और घुटनों में बला गया परमेशर का चन कहता है वह उचल कर खड़ा हो गया और चलने फिरने लगए आपको पता है ये था पत्रस के पास जो आप तक नहीं था आलेलुया जब पवित्र आत्मा आप पर आएगा और पवित्र आत्मा की सामर तुम पर आएगी आप वो चीजे करने लग जाओगे जो आज तक आपने कभी नहीं देखा आलेलुया दुष्ट आत्मा से डरने वाले लोग उनको भागाने लग जाएंगे आमेन, समझ में है रहे मेरी माद, जो दुष्टा आत्मा है आपको सता थी ती, और जब पवित्र आत्मा से आप धर जाओगे ना, आप दुष्टा आत्मा को सताने लग जाओगे, आलेलुया, जब प्रभेश्व मसी, जब किसी दुष्टा आत्मा गरसिद वेक्ति के सामने आता था ना, तो वेक्ति क्या बोलता था, अरे वेश्व, तु क्यों आया हमें तकलीफ देने के लिए, क्या बोलते थे हो, दुष्टा आत्मा, क्यों आया तु हमें तकलीफ देने के लिए, आपको बता है, परमेश्वर ने हमें क्यों रखाए, पवित्र आत्मा प्रभु जहाँ आप जाओगे ना दुआ से वो भागी दे आमें आमें इसलिए पवित्रात्मा दिया है कि आप सामर्दिपाओ इसलिए पवित्रात्मा दिया है कि आपके द्वारा दुश्रात्मा भाग जाए इसलिए आप सामर्दिपाओ जो आज तक आपने नहीं किया वो प्रविय अब तक कभी ऐसे नहीं देखा तो अब तब कभी ऐसा हिया और रिश्वास नहीं था राज क्या हुआ क्यों कि पवित्राइपनों से भर बैंट क्योंकि सामर्द को पा लिया और जब सामर्द को पा लिया लंगणा चलने लग गया जो भीक मागने वाला था अब आगे पढ़ द्वारा परमेश्वर काम करेगा ना और लोग परमेश्वर की स्तूति करेंगे आमें एक लंगडा विक्ति एक भीकारी विक्ति जो भीकी मांगता था इस मूँ से आज वो पुद परमेश्वर की स्तूति कर रहा है भीक मांगता था तो क्यों करेगा प्रभु की स्तूति अर तो परमेश्वर ने उस सामर्द के द्वारा उस भीकारी को ऐसे बदला कि आज से वो भीग नहीं मांगेगा, खाली परमेश्वर की स्थूति करेगा हालेलुया, भभू को महिमा देगा, ये है पवित्रा आक्मा की सामर्द तो मुझे एक बात बताईए, कितने लोगों ने ये अनुभू किया कि हां मुझे पवित्रा आक्मा मिला और मैंने सामर्द पाई और मैंने वो बात की, जो आज तक नहीं की अगर वोही बाते आज तक आप कर रहे हो, जो करते आए हो तो पवित्र आत्मा अब तक नहीं मिला है क्योंकि जब पवित्र आत्मा मिल जाता है तो आप सामर्थ बाते हैं आलेलुया जब पवित्र आत्मा मिल जाता है वो चीज़े आप करते हो जो आज तक नहीं की आमें वो चीजे फर मेशराब के द्वारा करने लग जाता है जो आज तकdate कभी आपने सोचा भी नहीं है मैंने कभी नहीं मांगा कभी नहीं सोचा कि मैं जो है वचं का प्रचार करूना कभी नहीं मेरे मन में भी नहीं आया था क्यू प्यूझि 저21 मुझे पता था जो नहीं आता है अलेलुया अलेलुया अरे पत्रस को कहा पत्रस ये तुझे आज से मचली पकड़ने वाला नहीं मनुष्य को पकड़ने वाला उना है प्रभु जी मचली पकड़ना तो एकदम सीधा है मनुष्य पकड़ना उतना सरल नहीं इनको पकड़ना सीधा है सरल है बि इस प्राणी को नहीं पकड़ सकते, बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये एक जगह पर टिकने वाला विखती, नहीं, बिल्कुल नहीं, इनको बदलना सब से कठीन बाल हो, आपको बदा है, चोटा कुटा घर पर लेकर आओ, उसे आप सब सिखाओगा और सिख जाएगा, मनुष्य क मनुष्य को लेकर आओ दारू पीने वाले को, और उसको बोलो, कि तू छोड़ दे, तू ये कर में, तुझे रोज अच्छा किलांगा, रोज अच्छा पिलांगा, ये करूंगा, वो करूंगा, आप उसको कितना भी सिखाओगा, वो नहीं सुने, बिल्कुल नहीं सुने, जो और प्राणी है वो सुन जाएंगे, वो गलत बाते भी छोड़ देंगे, उनकी आदते भी छूड़ जाएगी, वो सब गलत आदते उनके जीवन में से निकल जाएगी, पर मनुष्य जो है न, उसकी आदते जल्दी छुड़ती है, नहीं, उसका स्वभाव कभी निकलता सबसे कठीन बात है, मनुष्य को पकड़ना, और पत्रस को कहा, पत्रस, आज तक तुने बहुत मचलिया पकड़ ली, आज के बाद क्या पकड़ेगा तू? मनुष्य को पकड़ेगा, इसके लिए वो जाल ने लगता, जिस जाल के दौरा तू मचलिया पकड़ता है, पत्रस ने परमेश्वर के बचल को परचार किया, सुसमाचार को परचार किया, एक ही दिन में कितने लोग प्रभु में आए, बोलो तीन हज़ार, बोलो कितने हज़ार, तीन हज़ार लोग प्रभी एश्यू मसीबर उन्होंने विश्वास कर लिया, आपको बताए, ये था मनुश्य को पकड़ना मचली पकड़ने वाला मनुश्य ये है पवित्रात्मा की सामत 할ेलूया ये है पवित्रात्मा की सामत आप वो चीजे करोगे जो आज तक नहीं कि तो भूलिये प्रियो परमेश्वर के बेटो पवित्रात्मा मिला है है अभी तक तो माखों ने चुटी ही तक अलिया ने चुट anga को Ty डेखना नहीं चुटा इस मुपाइल में घंदी घंदी बाते देखना ने चुटा मिला पवित्रा आत्म को कि यह बफिसमालिया इसलिए चर्च में हाते हो इसलिए बाइबल आपके पास है इसलिए आपको पवित्रा आत्मा मिल गए बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं वो आपके जीवन में दिखना चाहिए उसामर्थ वो बदलाहट आपके जीवन में दिखनी चाहिए, जो आज तक आप नहीं करते थे, जब करने लग जाओगे तो लोग कहेंगे कि इनके जीवन में पवित्रात्मा है, आलेलुया बोलना नहीं पड़ता खुद हो के कि मेरे जीवन में पवित्रात्मा है लोग दिखाते हैं, मुझे में बहुत सामर्थ है, पवित्रात्मा का भिषे के ये है वो है, बिल्कुल नहीं सामर्थ ऐसी है, जो चीज़े आज तक नहीं की, वो आप करेंगे आमें लंगडा चलने लग गया ये थी पवित्रात्मा की सामर्थ जब तुम सामर्थ पाओगे अलेलुया अभी एक बात परन्तु जब पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा ये पहली बात हमने सिखी बराबर है ना, तो वो हर एक विक्ति पर नहीं आता क्या करना पड़ता है उसके लिए? बोले प्रार्थ ना परमेश्र को समय देना पड़ता है बराबर है ना, दूसरी बात हमने सिखी जब पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा क्या पाओगे? सामर्थ जब सामर्थ पाओगे तो वो चीज़े करोगे जो आज तक नहीं की अब अगली बात जब सामर्थ पाओगे तो परमेश्र का वचन कहता है और यरुशले और सारे यहुदिया और सामर्या और पृत्वी की छोरत मेरे गवाव हो अभी इस वचन में इतना अद्भूत बाते हैं शुरुवात कहा से किये परमेश्र ने? यरुशले, बोली यरुशले आपको बताए जब पवित्रा आत्मा की जीवन में आएगा, उसकी सामर्थ आपके जीवन में आएगी ना, शुरुवात वही से होगी जहां पर आप रहते हों वहाँ के लोग सोचने लग जाएगी वहाँ के लोग अनुभो करने लग जाएगी वहाँ के लोग बोलने लग जाएगी कि आरे इसके जीवन में कुछ ना कुछ अलग हुआ है आमें हम चले जगत को सुसामाचार परचार करने और यहाँ पर हमारे ही घर में कुछ नहीं है यहाँ के लोग हमें पहेचानते हैं हमारे कलीसिया हमें कोई हमें पहेचानते हैं हमारे कलीसिया के लिए कभी हमने कुछ कि प्रभेश्य मसी ने कहा जब पवित्रात्मा पाहोगे ना सामर्थ मिलेगी शुरुवाद कहा से करना पड़ेगा यरुशलेव जहां पर तुम रहते हो एक वचन पढ़ेंगे चलो कर परीतों के काम उसका किस राध यह पोगों ने उस उसे चलते पिरते होई देखा इसा चमतकार हुआ न, ऐसा चमतकार जो आज तक नहीं हुआ था, फर मैश्वर काजंग गेत है, लोगों ने देखा, होऊपको बताए जब पभीत्र आत्मा आपके जीवन में आएगा, उसकी सामर्थ आप पाओगे शुरुवात आपके घर से, आपकी कलिसिया से और आपके गाउ से होनी चाहिए अलेलुया उन्होंने देखना चाहिए कि आज इन लोगों के जीवन में वो बाते दिख रही है जो आज तक नहीं दिखी अलेलुया जहाँ पर मैं रहता हूँ उन लोगों ने मुझे देखा था मैं क्या था आपके जीवन में आएगी तो वही लोग जो आज तक आपको बलत कहते थे वही आएंगे आपके पास अलेलुया तो शुरुवाद जो है वो यरुशलेम से होनी चाहिए शुरुवाद जो है घाउ से होनी चाहिए जितने लोग खुद को विश्वासी कहते हैं मेरी बात कान खुल कर सुने जितने लोग खुद को विश्वासी कहते हैं अगर आप पवित्र आत्मा से बिरे हुए होंगे ना तो आपके अगल बगल में रहने वाले जो प्रभु को नहीं पहचानते एक बार आपके घर जरूर आएंगे प्रात्मा करने के लिए जब वो देखेंगे कि आपकी जिमन में पवित्रात्मा है अगर आज तक को ही नहीं आया आपके पास तो समझ लेना आज तक पवित्रात्मा भी नहीं मिला आपको मैं पिंपनलर में जिस कॉलनी में हम पहले रहते थे आपको पता हैं जब मैंने प्रभीर्श मसी का स्विकार किया जब हम प्रभु में बढ़ रहे थे सेवा में बढ़ रहे थे जब मैंने पवित्र आत्मा पाया उस कॉलनी में रहने वाले जितने भी विधर्मी लोग थे जो प्रभु को नहीं जानते, नहीं मानते, नहीं पैचाते, फिर भी उन्हें विश्वा से अगर ये लोग दुआ करेंगे, तो प्रभु उनकी दुआ सुनेगा, आलेलुया, गवा होना पड़ेगा, आपके गाउं में, आपके अगल बगल में, जहां पे आप रहते हो, वहां से गवाही, आपकी निकलनी चाएए, वहाँ के लोगों ने कहना चाहिए, कि हाँ, ये प्रभी औरशी वसी का बिखती है, ये पमित्रा आत्मा पाया हुआ जी है, अपके अगल मगल के लोग, आपके पास आये हैं कभी, जो उनके जीवन में दर्द है, जो उनके तकलीव है, क हम ही गलत बाते देखते हैं, हम ही गलत बाते बोलते हैं, वो क्या आएंगे हमारे जिमर में, क्यों? क्योंकि आज तक हमने पवित्रात्मा पाया ही नहीं, जब आप पवित्रात्मा पालोगे ना, पहली शुरुवात गवाई की आपके घर से और आपके अगल अगल से शुरु में लग गये अCre यह लंगना तो चलने लग गया साले पहले पहिचानने लगए हालिलिया हाल रिलिया हा आपको लोग पहिचानने लगें इसले परमेश उठालो चन केंता यरूम कहां से शुरुरात होगी पले यरूम और एक वेचन पढ़ेंगे चलो प्रेशितों के काम उसका पाच्छत आ है और बारा से लिकिस वह प्रेशितों के हाथों से बहुत चिन्ना और अद्बूत कम लोगों के बीच में दिखाए जाते थे अपी चब सामर्थ उन्होंने पा ली तो सामर्थ पाने के बाद सामर्थ सामर्थ बढ़ती है अलेलिया एक चमधकार धूछत कार से बहुत चिन्ना और अद्बूत कम लोगों के विश्वास करने वाले बहुत से पुरुस और स्रीय प्रभू की कलीसिया में बड़ी संक्या में मिलते रहे यहां ते कि लोग बिमारों को सड़कों पर लाकर खाटों और खटोलों पर लिटा देते थे की जब पतरस आए तो उसकी छाया आए उनमें से किसी पर पड़ जाए येरुशलेम के आजपास पहले शुरुवाद येरुशलेम से होगी और उसके बाद परमेश्वर काचन कर ता है कहता है और सारे यहुदिया अलेलुया और सारे यहुदिया जब यरुशलेर से आपके सामर्थ पवित्रात बाप पाहेंगे घर से शुरुआत होगी गाउ से शुरुआत होगी उसके बाद जब आप सामर्थ में बढ़ते जाओगे ना परमेश्वर काउचन कहता है जब कलीस प्रभी जिवन में इसा मैंने नुगो किया? कितना सरल है परमेशन आचान, खुद को परको? भूलने से नहीं होता पवित्रा आत्मा मुझे में है ऐसा, वो दिखना भी चाहिए, वो सामर से दिखनी भी चाहिए, पहली शुरुआत तो घर से होनी चाहिए, गाव से होनी चाहिए, उसके बाद अगल बगल के गाव, आजू बाजू के गाव, वहाँ के लोग भी उनके पास आने लगे, ये है यरुशलेम और सारी अबुदिया, अलेलुया, अलेलुया, परमेश्वर का अचनत भुते, सब है वहाँ पर, प्रीरितों की काम आठ त्यारों, एक वचन, प्रीरित आठ वर एक, उसी दिन येरुशलेम की कलीसिया पर बड़ा उपद्रव अरंब हुआ, जब स्थेपन जो था, उसे मारा गया, परमेश्वर का अचन केता है, उस दिन ही येहुदिया और येरुशलेम की कलीसिया पर बहुत बड़ा अनर्थ आया, और प्रीरितों को छोड़ सब के सब येहुदिया और सामरिया देशों में तितर वितर हो गए, देखो, येरुशलेम में काम हो गया, सामर्थ बड़ती गई, अब आसपास के लोग पहचाने लगए, सामर्थ बड़ती गई, अब प्रभु की इच्छा है, अभी गाव छोड़ो, परिसर छोड़ो, अभी कहा जाओ, सामरिया में, कहा जाओ, सामरिया क्या है बताए आपक चुपचाप नहीं बेड़ सकते, आप उन लोगों के लिए सुसमाचार प्रचार लेकर जाओगे, जिन लोगों को येशु मसी के बारे में कुछ पता नहीं, ये तिसरी स्टेपल सामरिया, आमें, अलेलुया, अब बताईए, कितने लोगों ने सुसमाचार प्रचार किया, उ उन लोगों को, जिन को प्रवेशु मसी नहीं पता, मैं खुद को कह सकता हूं, हमारी सेवा ही उस फ्रांत में, उस विभार में, जहाँ पर विश्वासी लोगों ने, हम ने लोगों में जाकर सुसमाचार परचार करते हैं, ये चिन है कि हमारी जीवन में पवित्रा आत्मा है, चिन चमतकार, चंगाई देना, अन्य भाशाय बोलना, अधभुत कारे करना, ये एक ही बात पवित्रा आत्मा की दर्शक नहीं है, मेरे बात सुनो, जब मुसा फिरोन के सामने जाकर खड़ा हुआ, तब मुसा को परमेश्वर ने कहा था, तेरे हाथ में क्या है, क्या थ साब, तो मुसा भी डर गया, तो परमेश्वर ने कहा, डर मत, उसकी पूच को पकड़, और उसने पकड़ पकड़ा जाकर, क्या होगा फिर उसका, उसकी काठी, लाटी होगई, बराबरे ना, लाटी का साब, और साब की लाटी, चमतकार देखा उससे, फिर मुसा को लगा, आरे हुआ, ये चमतकार, परमेश्वर, रभू, तुन्हें तो मुझे अद्बस सामर्सी देदी, आप में जाकर चमतकार करूँगा, और फिरोन तो बनल जाएगा, मान लेगा मेरी बात, और वो निकल गया, वो लाटी लेकर, जब वो जाकर फिरोन के सामने खड़ा रहा, और उसने चमतकार दिखाया, उसने लाटी को नीचे पेका, और साफ हो गया, फिरोन भी बोला रहे बापरे, साफ हो गया, तो फिरोन चुप बेटा गया, नहीं, फिरोन ने क्या क्या, उसने उनके मांत्रिकों को, और तांत्रिकों को, और जादुगारों को उबलाया, उसक लेकर आए उनकी लाठी लेकर आए और लाठी वोने भी जमिन पर डाल दी क्या हो गया उसका क्या हो गया उसका इस लाठी का भी साफ हुआ उस लाठी का भी साफ हुआ तो कैसे पहचानोगी कौन सी लाठी परमेश्वर की है चमतकार से परमेश्वर को नहीं पहचान सकते हाल के द्वारा भी चमतकार होते, आज जितनी कलिसिया के लोग सिर्फ चमतकार के पीछे भागते होना, सावध हो जाईए, साउधान हो जाईए, क्यों? क्यूंकि आपको शेतान भरमा सकता है, गलत बातों में लेकर जा सकता है, गलत शिक्षाओं में लेकर जा सकता है, क्यूं? क परेकलाटी परमेश्वर के नहीं, इसलिए जादुगारों ने वही बात की जो मुसा ने की थी, वही चमतकार की जो मुसा ने की थी, समझ में आ रहे हैं मेरी बात? इसलिए परमेश्वर करुचन करता है और यिरुशलें और यहुदिया और सामरिया आपको बताए जो चेले थे वो सामरिया में कब पहुँचे जब उन पर सताव आया क्या आया हमारे विश्वासी लोगों लोगों में जब तक सताव नहीं आता ना तक हम दुआ नहीं करते, तो प्रभु को अच्छा नहीं लगता कि हमें सताए, पर हम भी लातों के भूत हैं, बातों से, हम ऐसे सुधरने वाले नहीं, हमारे मराठी में जब हम छोटे थे न, जब स्कूल में जाते थे, तो मराठी में हमारे जो गुरुजी थे न, वो कहते थ चड़ी लागे चमचम विद्या यही घंगरम। समझ में हैं मेरी बाद कि जितनी चड़ी पड़ेगी न उतना यह सिखेगा। और वह सजबी था हमने बहुत लाते खाई है हमारे टीचर की लाते खाखा कर टीचर बनेगी। आज में टीचर हुना मैं सिखाता हूँ बच्चे को अपर आपको बता है मेरे पीछे मेरा अगर मेरी हिस्ट्री देखे मेरा इतिहाज जे कि हमने बहुत मार खाया है हमेरे टीचर का हातों पे खाया है कहा कहा खाये में बता नहीं सकता और वो खा खा के यहाँ पर आया हूँ, हालेलुया, आज टीचर बना हूँ, परमेशर को भी पता है, यह लातो के भू थे, बातों से जल्दी, एक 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 छोट इसी स्टोरी बताता हूँगा, बहुत सीरियस होगे इसे, एक बात बताता हूँगा, मेरी गोर देखिए, एक ब माले की बिल्डिंग थी, और उस चार माले की, चोधे माले की बिल्डिंग में एक व्यक्ति था, उपर खड़ा था, गैलेरी में, और उसका जो दरवाजा था ना, वो बाहर से कोई लॉक करकर निकल गया था, और उस बिचारे को नीचे नहीं आते आ रहा था, तो वो प्रय जब चिला था था ना, लोग नहीं सुनते था, वो बहुत कब से चिला रहा था, उनकी वो मेरे और देखे, मेरी और देखे, पर कोई ने देख रहा था, फिर उसने क्या किया, उसने उसका पैसे का पाकेट निकला, क्या निकला, वालेट निकला, और वालेट निकला और उस एसे एसे करते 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 नीचे आगी सब लोग वहां पर थे बहुत सारी लोग एक विक्ति ने देखा कि नोट गिरी तो उस विक्ति ने क्या किया उपर ने देखा उस विक्ति ने वेक्तम बिल्कुल चुपचाब जाकर नीचे जुका और उपए से उठाए और किसे बढ़ा उपर देखा इसके दस रुपे गये गांसे फिर इसने सोचा चलो एक और चांस एक बार और प्रैस करो तो उसने पचास रुपे की नोट निकाली कितनी निकाली पचास की नोट निकाली फिर चोथे माले से उसने नीचे पेकी ऐसे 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 करके नोट नीचे आई नीचे गि विखती ने देखा कि नोड गिरी, कहा से गिरी? उपर से, फिर भी उसने उपर नहीं देखा, उसने चुपचाब जाकर नोड उठाई और किसे में डाला, कितने रुपे गे इसके? इतने? साथ, अभी इसको पता चल गया, ये घाटे का सोधा है, इस विखती को पता चल गया, ये घाटे का सोधा है, ऐसे काम नहीं बते है, तो वो गैलरी में कुछ खोजने लग गया, कुछ मिलता है, और खोजते-खोजते, उसे इतना पत्थर मिला, क्या मिला? इतना इतना पत्थर मिला, और उसने उस पत्थर को उठाया, और वो गैलरी में आया, और उसने नीचे डेख जो लोगा थे ना इसा बराबर निशाना लगा कर उस पत्तर को एक के सिरके उपर ऐसे देवारा जिसने करके लगा ना एक विप्तिकों उसे तुरंथ उपर देखा जैसे पत्थर पड़ा उसके सिर में ऐसे टन करके पड़ा उसने कहा पर देखा हम भी वैसे ही जब तक प्रभू उपर से पत्थर ना मारे हम उपर प्रभू पैसे देगा प्रभू दूआ सुनेगा प्रभू चंगाई देगा कोही उपर नहीं देख जब एक पत्थर मारता है प्रभू सारे के सारे उपन देखते हैं क्यों पत्तर खाते हो पता है आपको क्योंकि लातों के भूत बातों से ये सारे जो चेले देना सामरिया कब गए पता है आपको जब सताओ आया क्या आया बिना सताओ की कभी सामरिया नहीं गए सामरिया नहीं देखा उन्होंने उन्हे खाखा के सुस्त हो गए आज बजन करो तो 50 भरता है और एक मेने के बाद 55 और एक साल के बाद 70 और फटोगे एक दिन खाखा के ये खाने के दिवस नहीं उपवास के दिन है खाखा के फटने आ गए फिर भी खाई रहो तो परमेशुर को पता है तुम्हें सामरिया कैसे बेज पुपवाज करोगे पुपवाज करोगे प्रभू टाफ्रा करेंगे हूं क्या जाए बारिश कंप निया के पाप करेंगे और जब परमेश्वार से कुछ चाहिए पेने, तब उपवास करेंगी, क्या करेंगे? उपवास, अभी तो चाल टाइम kहता था, अभी उपवास क्यों कर रहा है, मेरी शादी ने होती, वारे तो यह कुँन सा उपवास है Bible के Bible में शादी ने होती? Bible में है ऐसा बदर इसलिए मैं क्या करता हूं ऐसे पहसतावे का उफवास आलयलुया पशता नहीं है पर्मेश्टर हो में तुलित ज्वे Newman करना है प्रभू मैं पापी हूं और इसलिए में उप्वास करना हूं मुझ पापी पर दया कर यह उप्वास चो परमेश्वर के बचन में और हम करते हैं यह चाहिए वह चाहिए इसलिए में क्या करता हूं उप्वास जब उन पर लाठी काठी गीरी ना यह कहा पर गए सब सा मारिया, अन्य जाती के लोगों तक पहुचो वरना परमेश्वर फिर लाठी उठाएगा, पत्तर फेगेगा उबर से, फिर देखो के परमेश्वर के रहा प्रभू, क्यों मारा रहे, क्योंकि तु सिधे सुनता, नहीं, मैं अच्छी तरीके से बोल रहे, अभी तक प्रभू अब प्रभू नहीं को थे एगा थे अधिया प्रभू प्रभू जुच्टर यह वाँ भी तो आधिया, अब मेरी भैस जो है ना वो दूद देने लग ए, यह हमारी गवाई है, हमारी गवाई क्या है, परमेश्वर ने मुझे यह दिया, अरे यह सब देख तर भी तु अध्यागा अनंत काल में ने जाएगा यह सारी चीजिजे वहाँ पर नहीं मिलेगी और वहाँ पर लेकर भी नहीं जाएगी गवाई क्या है अमरी जीवन में यह परमेश्वर कहता है तुम गवाई हो जाओ यरुशलैन सारे यहुदिया और समरिया में मेरी गवाही लोगों को सुननी चाहिए उनको पता चलना चाहिए ये व्यक्ति था क्या और क्या हो गया अमें जब पवित्रात्मा उसे प्राप्त हो गया पवित्रात्मा उसे मिल गया और ये व्यक्ति ही बदल गया ये है मेरी गवाही हमारे जीवन में है क्या मैं मेरे घर मे मेरे गाव में मेरे आजू-बाजू की परिसर में और अन्य जाती के लोगों तब पहुचा हूँ कि स्टेप बाई स्टेप बढ़ना है पवित्रात्मा मिलने के बाद, सामर्थ मिलने के बाद हम तो बेटे वहां पर चर्च में ताली बजाती हो आज का दिन यहाने के लिए बस मांगने के लिए आज का दिन यहाने बनाया उसके काम करने के लिए आलेलुया उसके गवा होने के लिए यरुशलेम से लेकर यहुदिया तर यहुदिया से लेकर सामरिया तर आलेलुया आलेलुया उसके गवा होने के लिए परमेश्वर ने हमें चुना है प्रीतों के काम उसका चार से लिकर आट बचा जो तितर बित हो गए सुसमाचार सुनते हुए फिर और फिलिपुस सामरिया नगर में जाकर लोगों में से मसी का प्रचार करने लगा अगे पड़ी जो बाते फिलिपुस ने कहीं लोगों ने सुनकर और जो चिन वह दिखाता था उन्हें देखकर एक चित होकर मन लगा सामरिया के लोगों ने मन लगाया जब फिलिपुस के जीवान में उन्हें सामर्फिदे की आलेलुया और परमेश्वर के और मन लगे आगे पड़ीए क्योंकि बहुतों में से अशुद्धा आत्मा ये बड़े शब्द से चिलाती हुई निकल गई इसे निकल गई चिलाती और ये आप की जिम्मेदारी है कि उन दुष्टा आतमा ऊको निकाले थे हुललुया उनको भुलाए यहापर प्रॉब्लिम क्या भधा है? अमारे ही जुन में से बढ़ने थे हमारे ही जुन में से अब ही तक जा नहीं डे तो उनकी क्या भुगाईदी है? समझ में आ रही ही आपको पता है परमेश्वर के वचन में ऐसा लिखा है पुराने नियम में कि मेरा जो इसराइल है, मेरा जो भोश है, उस पर कुटा भी नहीं भोखेगा, ऐसा लिखा है वचन में, कुटा भी नहीं भोखेगा, क्योंकि कुटे को भी पता है, ये परमेश्वर का लिखती है, और जब हम पर कुटा भोखता है ना, तो समझ ले ना, कुछ ना कुछ मेरे अंदर कर बड़े क्योंकि वचल में लिखा है ना इसा मैं खुद का नहीं बोल रहा हूं जब जब आप पर कुटा भोके ना तो खुद को देख रहा हूं कुछ तो गलत है मेरी जी आज कुछ तो गडबड हुई है क्योंकि कौन भोग रहा है आरे दानियल के सामने शेर नहीं सके उसे कुछ नहीं कर सके क्यों क्योंकि उसके जीवन में पवित्रा आत्मा की सामर्थी आलेलुया शेर पहचानते दे इसे में कुछ नहीं कर सकता इसे में हजम नहीं कर सकता या अपने बस की बात हमारे पीछे तो कुटा दोड़ता है और हम भी भागते है और खु कुट अधिन डरता कुस에서 कि तू क्या ओंजता में पर मेश्मर का हूं शेतन भागेका तुमसे कुट भी ने डरता कुट जेतन भागेगा मुझे बताए ना मैं उससे डरता हूं जो पवित्राक्मा की सामसे बना ecc हालेलुया आपको यरुशलेल, यहुदिया और सामरिया में उसका ग़ाह बना पड़ेगा आपको पताए जब फिलिपुस वहा पर निकल गया उसके द्वारा सामरिया में बहुत अलग बात परमेशन निकी, चिन चमतकार उसके जीवन के द्वारा, आगे पढ़िए प्रदो, क्योंकि बहुत से अशुद्य आत्माई बड़े सब्द से चिलाती हुए निकल गई, और बहुत से लगवे के रोगी और लंगडे भी अन्य जाती के लोगों तब कब आनद पहुचाओगे, हम यह भी क्रिस्मस मनाते हैं, बस क्रिस्मस, आ गया क्रिस्मस, क्रिस्मस के गित गाएंगे ने कपड़े, और मटन, बिटन, बिर्यानी, बिर्यानी खाकर, बस अपना-पना खुश, खुद ही आनद मनाते हैं, अरे य जंगलों में थे, वहाँ पर दूद गए और उनको सु समाचार परचार किया, उनको बता रहे, तुम्हारे लिए आज बहुत बड़ा आनंद का दी थे, आलेलुया, हम तो चर्च में जे बार भी ने निकल थे, हमारे कंपोन में ही आनंद मनाएंगे, बाकी लोगों को पता होगे और यरुशलेम और सारी यहुदिया और सामरिया में और पृत्वी की छोर तक उसके गवाँ हो जाओंगे, आलेलुया, ये बढ़ते रहना है, पहले घर से, गाउ से शुरुआत करो, उसके बाद अगल वगल का परिस है, उसके बाद सामरिया, जोन में जाती के लोग लेकर जाएगा प्रभू, क्यों? घुमने के लिए नहीं, दुष्ट आत्माओं को निकालने के लिए, भगाने के लिए, उनको तकलीद देने के लिए, आलेलुया, जो परमेश्वर का सच्छा दास होता है, उसे एक ही चीज में आनद मिलता है, क्या? दुष्ट आत्माओं सदाना सिखलो, बस, इतना खुश हो जाओगे ना, मुझे खुशी मिलती है, दुष्ट आत्माओं भुगा, दुष्ट आत्माओं को भुगाने के, डरना नहीं उनसे, बिल्कुल नहीं डरना, क्योंकि परमेश्वर का उचन केता है, यगत में जो है, उससे बढ़कर तुम लेंगे और उसके बाद में समाप करूँगा, क्योंकि ताहीं बहुत हो चुका है, फिल्पिस की पत्री, फिल्पियो, उसका तिसरा द्यार, बारा से चोदा बचन, जल्द पढ़ेंगे, और मैं समाप करूँगा, यहां पर में रूजाओंगा, जिसमें हम को उस पर विश् करने से साहस और बरोसा के साथ, फिल्पियो, उसका तिसरा द्यार, तिसरा द्यार, और बारा से लिकर चोदा हो चाहिए, यहां मतलब नहीं की, मैं पाच चुका हूँ, आरे हम सोचते हैं, बस मैंने पा लिया, बस मुझे मिल गया, खुद ही हमने डिसाइड इदर लिया, ब कोईधरा आत्मा मिल गया, नहीं वही, बहुन केता है, यह मतलब नहीं की, मैं पाच चुका हूँ, अगे, recipro, यहां सिद्ध हो चुका हूँ, बहुत सारे लोग समझते हैं की मैं सिद्ध हो गया, मैंने बाइबर ट्रेनिंग कर लिया, इसका मतलब यह नहीं की मैं सिद्ध हो पर उस पदार्थ को पकड़ने के लिए दोड़ा चला जाता हूँ जिसके लिए मसी येश्व ने मुझे पकड़ा था येश्व ने मुझे इसलिए नहीं पकड़ा कि मैं चर्च तक सिमिद रहू येश्व ने अपको इसलिए चुना है कि पृत्वी की चोर तक उसके गवाह एश्व मसी के गयरा चेले सिर्फ गयरा लोग थे सारी पृत्वी को हिला डाना मुझे जो थोमा था इस भारत देश में आया अलेलिया उस थोमा की कारण आज हम यहाँ पर रहें क्योंकि उसने सुसमाचार सुनाए आमें उसका खून यहाँ पर पढ़ा और आपको पताए ह आजारों लाखों और करोणों लोग प्रभी एश्व मसी पर विश्वास कर दे लगें पृत्वी की छोर तक आमें जब तक आप समझोगे ना बस मैंने पा दिया मैं सित्त हो गया आप बहुत मिल गया मुझे बहुत पा लिया मुझे आप वही पर रुजाओंगे प्रभू जो और चाहिए है बस इतना काफी नहीं और सामर्थ और अभिशेक और वर्दार और अद्भूत कारियर प्रभू जी वे शुरुवात तो यरुशिलेंग से करूंगा यहुदिया तक जाओंगा समर्या तक पहुंचूंगा और आखिर में पृत्वी की जोर तक में तेरा ग अब खुद को परकना और देखना क्या मेरे जीवन में कवित्रा आत्मा है अगर है तो यह सब बाते मेरे जीवन में घटनी चाहिए है अलेल्विया अन्य भाषा के बारे में मैंने सपश्ट वचन से कहा और सिखाया है अन्य भाषा क्या है जो शिश्यों ने प्रेड़तों वो सामर्थ थी और कुरुंतियों में जो पॉलूस कहता है वो अन्य भाषा है वो दान है वर दान है अलेल्विया तो पवित्रा आत्मा हर एक के लिए है पर आपको प्राप्त करना होगा कमाना होगा उसके लिए परिश्रम करना होगा खुद को तयार करना होगा अलेल्वि आलेलिया, क्या आप तयार है, क्या आप तयार है, देगा फिर एक बार गएता हूं, वो खट-कट आएगा, वो आपको पुकारेगा, पर जबरदस्ती नहीं करेगा, आज आपको खुद को तयार होना है, और उससे करना है, प्रभु, मैं अपने तरवाजे को खोलता हूं, कि तेरी प्रवित्रात मा मुझ पर आजाए, आलेलिया, इस घर को मैं तुम्हारे लिए खोलता हूं, कि मेरे जीवन में तरी प्रस्ती आजाए, आओ अपने आपों का उंबन करेंगे, हम सब प्रात मा में जाएए, थांक्यू जीजिस, थांक्यू और एक चोटा सा कोरस हम ला आज पर मेरे शूँ से बात कीजिए, तो अच्ति है पूजिए कर दो